Hello children, welcome to Dikshansh EduTech. My name is Anupa. I am your nursery teacher. So today I will teach you in English subject and topic is animals. Okay, animals में क्या हम पढ़ेंगे आज? Animals में मीन्स क्या होता है आपको तो पता है। आप जब देखते हो इधर, जब घर से बाहर निकलते हो तो बहुत सारे आपको छोटे-छोटे क्या मिलते हैं, एनिमल्स दिखते हैं। तो जैसे आपका हो गया डॉग, कैट्स, माउस, ये सब क्या है, एनिमल्स है। तो यही जो एनिमल्स का हम क्या पढ़ेंगे आज इस चैप्टर में पढ़ेंगे, क्या कौन-कौन से एनिमल्स होता है और उसका क्या-क्या नाम होता है और उसको क्या हम बोलते हैं और क्या बोलेंगे। ओके, तो आ, स्टार्ट करते हैं। ये है हमारा एनिमल्स, है ना, एनिमल्स है ना। अब आपको चेक करना है कि कौन सा आप लोग एनिमल्स अभी तक देखे हो और कौन सा नहीं देखे हो। अगर आप लोग जू में गए होगे यानी चिड़ियाघर में कभी गए होगे तो बहुत सारे एनिमल्स देखे हो। कभी गए हो आप लोग? अगर गए होगे तो बहुत सारे एनिमल्स देखे होगे, बट उसमें से किसी का नाम आपको पता होगा और किसी का नहीं पता होगा। तो आज हम पता कर लेते हैं कि कौन से एनिमल का क्या नाम है। ओके, तो ये कौन सा एनिमल है, इसको चेक करो, बताओ, फोटो को आइडेंटिफाई करो, क्या है ये? ये है एलिफेंट, है ना। देखे हो एलिफेंट को आप लोग टीवी में देखे हो या फिर रियल में? रियल में भी हम लोग एलिफेंट देखे हैं और टीवी में तो देखते ही हैं, है ना। एलिफेंट बहुत बिग बिग एलिफेंट, एलिफेंट होता है। तो एलिफेंट हो गया, इसको क्या बोलेंगे इस एनिमल को? एलिफेंट। और इसको तो आप रोज ही देखते हो, ये क्या है? डॉग। और ये क्या है? कंगारू। इसको तो हम लोग नहीं देखे, इसको अगर हम लोग जू में जाएंगे तो देखेंगे। और ये क्या है? द बिग टॉल एनिमल क्या होता है? जिराफ। इसको इस ये क्या होता है, इसका नेक बहुत ही ज़्यादा बिग होता है, टॉल होता है। तो जो टॉलेस्ट एनिमल है उसको क्या बोलते हैं? जिराफ। ये क्या है? टाइगर। देखो इसको, टाइगर। ये क्या है? कैमल। नेक्स्ट क्या है? गोरिल्ला। और ये क्या है? लॉयन। और ये हॉर्स। तो अब हम एक साथ इसको ग्रुप में देखते हैं। इतने सारे मैम ने एनिमल्स का नाम बता दिया कि मैं तो कंफ्यूज हो गया। तो अब क्या करोगे आप लोग? तो हम आप लोग को इजी वे में बताने के लिए क्या करेंगे, वन बाय वन एनिमल का नेम आपको लर्न कराएंगे। ओके, तो ये क्या है? इंग्लिश में भी दिया है और हिंदी में भी इसका नाम दिया हुआ है। ये क्या है? Pet animals. तो आप लोग जब देखते हो, हो आप आसपास देखते हो तो जैसे काऊ है, डॉग है, ये सब आप एनिमल अपने डे टू डे लाइफ में देखते हो। तो जो एनिमल्स हम लोग अपने घर में रखते हैं या फिर जिसको हम लोग पाल सकते हैं तो वो उसको पेट एनिमल कहा जाता है। जिसको हम लोग घर पे पालते हैं वो पेट एनिमल होता है। और जो हम नहीं देख पाते वो कहाँ रहता है? फॉरेस्ट में रहता है, इट मीन्स जंगल में रहता है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वाइल्ड एनिमल बोलते हैं। तो दो तरह के एनिमल होते हैं। तो पहले हम पेट एनिमल पढ़ेंगे। तो पेट एनिमल क्या होता है? जिसको घर में हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको रख सकते हैं, पाल सकते हैं, खाना पानी दे सकते हैं ना। जैसे पैरट है और आपका डॉग है, इसको घर में हम लोग रखते हैं, इसको खाना पानी देते हैं और ये हमारे घर की क्या करता है, गार्डिंग करता है, रखवाली करता है। तो इस एनिमल को क्या बोलेंगे हम लोग? Pet animal. तो पेट एनिमल में कौन कौन सा आएगा? देखो जैसे डॉग हो गया, कैट है, काऊ है, है ना, बुफेलो है, ऑक्स है, गॉट है, है ना, डंकी है, हॉर्स है, मूल है, कॉक है, है ना, सीप है, हेन है, और क्या है, पिग है, कैमल है और एलिफेंट है। तो कुछ एनिमल्स जो है वो अपने बिजनेस को चलाने के लिए हम लोग उसको पालते हैं, टैम करते हैं। तो ये क्या है? पेट एनिमल है। अब आते हैं नेक्स्ट। अब हम वन बाय वन इसको रीड करेंगे। ये देखो क्या लिखा है, एलिफेंट। तो एलिफेंट मीन्स क्या होता है? हाथी। तो ये क्या है? हाथी। हाथी मेरा साथी एक पिक्चर है, मूवी है, देखे हो आप लोग, जिसमें बहुत सारी हाथी की जो है ना एलिफेंट से पिक्चर भी बना है, मूवी भी बना है। आप लोग देखना, बहुत मज़ा आता है। कार्टून भी बहुत सारा आता है। एक आप लोग देखो मोगली जंगल बुक जो कार्टून आता है जंगल बुक, उसमें सारे जो एक लड़का होता है जो मोगली होता है वो जंगल में रह के सारे एनिमल्स को अपना फ्रेंड बना लेता है और सभी की आवाज़ वो बोलता है। तो जंगल बुक आप लोग देखे होंगे तो पता होगा वाइल्ड एनिमल क्या है। तो ये क्या है? एलिफेंट है। और एलिफेंट का क्या होता है? ये बिग बिग ट्रंक होता है, है ना। और ये क्या है? इसकी बिग बिग टस्क होता है, यानी टीथ है। किस कलर का एलिफेंट होता है? ग्रे कलर का। किस कलर का? ग्रे कलर का होता है। आप लोगों ने देखा कभी व्हाइट एलिफेंट? नहीं देखा ना। इस एलिफेंट का कलर क्या है? Grey colour. और इसका साइज क्या है? बिग है। और इसकी आईज कितनी है? टू है। और इसके लेग कितने हैं? फोर है। तो इसके लेग कितने हुए? फोर। और हमारे लेग कितने हैं? टू।
पर इसके तो हैंड नहीं है और हम लोग के हैंड है, तो इसके फोर लेग्स है, है ना। तो जो फोर लेग्स वाला होगा वो क्या होगा? एनिमल्स होगा। तो यहाँ पे क्या है, इस एनिमल का नाम एलिफेंट। क्या है? एलिफेंट। नेक्स्ट आते हैं, ये क्या है? हॉर्स। हॉर्स मीन्स क्या होता है? घोड़ा। ये क्या है? हॉर्स है। और हॉर्स की स्पेलिंग किससे स्टार्ट हुई? H for horse. और ये किस कलर का होता है? ये होता है ब्राउन कलर का होता है ना। ब्राउन कलर का भी होता है, वाइट कलर का भी होता है, ग्रे कलर का भी होता है, ब्लैक कलर का भी होता है। और इसकी क्या है, एक टेल होती है, है ना। और इसके लेग कितने हैं? वन टू थ्री फोर। और इसकी आईज कितनी है? टू है। और इसके सिर पे भी बाल होता है, है ना। तो ये क्या है, ईयर कितनी है? टू है। तो इस एनिमल का भी कितना लेग है? फोर। तो और इस एनिमल का नाम क्या है? हॉर्स। Very good. तो ये किस कलर का है? ब्राउन कलर का। Very good. अब आते हैं नेक्स्ट, ये क्या है? Lion. L I O N. First letter क्या है? एल। और जो लॉयन है वो कैसा होता है? ये होता है येलो कलर का, है ना। येलो कलर का होता है, it means dark brown होता है। और ये देखो इसके भी क्या है, हेयर्स है। आईज कितनी है? टू। लेग कितने हैं? फोर। ठीक है। और ये क्या है? लॉयन। ये कौन सा एनिमल है? Wild animal. तो वाइल्ड एनिमल कहाँ रहेगा? घर पे रहेगा कि फॉरेस्ट में रहेगा? वाइल्ड एनिमल आपको पता है ना, फॉरेस्ट में। Well done. तो ये फॉरेस्ट में रहेगा। और इसके लेग कितने हैं? फोर। और इसको क्या बोलते हैं? लॉयन। जो लॉयन होता है वो किंग ऑफ फॉरेस्ट होता है, जंगल का राजा होता है। और सारे जो जंगली जानवर हैं, ऑल एनिमल्स जो है इसके ऑर्डर को फॉलो करते हैं। ये जो भी ऑर्डर देता है सारे एनिमल्स को उसकी बात को मानना पड़ता है। ओके, तो ये है lion. L for lion. Lion means क्या होता है? शेर। और लॉयन क्या होता है? किंग ऑफ जंगल, है ना। ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग एनिमल है। और ये क्या, क्या खाता है? ये ये खाता है फ्लैश, यानी जो कच्चा मांस होता है ना, वो ये खाता है। तो ये क्या होता है, इसको इससे, इसमें ये क्या होता है, सभी इंसानों को पकड़ के खा जाता है। तो इससे बच के रहना चाहिए। जहाँ भी लॉयन देखो दूर भाग जाओ। लॉयन तो आपको दिखेगा नहीं, ये कहाँ दिखेगा, या तो आपको जंगल में दिखेगा या तो आपको जू में दिखेगा, है ना। तो ये, या फिर आप इसको कहाँ देख सकते हो, टीवी पे, मोबाइल में, है ना। जहाँ जो आप लोग geographic channel, national geographic channel देखते हो, जिसमें एनिमल्स के बारे में दिखाया जाता है, वो सारा जो उसमें आप ऐसे लॉयंस को देख सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है एनिमल्स का नाम, इस एनिमल का क्या नाम है, लॉयन। नेक्स्ट आते हैं काउ, है ना, C O W, cow. The first letter is C, C for cow. ये देखो काउ के, के लेग कितने हैं, वन टू थ्री फोर। कितने लेग हैं इसके, फोर लेग्स हैं। और इसकी आईज कितनी है, टू, है ना। इसके हॉर्न कितने हैं, इसके हैं टू, है ना। और इसकी टेल कितनी है, वन। और इसका माउथ देखो कितना बिग है, है ना। जो इसका कलर क्या है, शेडेड कलर है, है ना। तो जो काऊ है वो ब्राउन कलर का भी होता है, वाइट कलर का भी होता है, ब्लैक कलर का भी होता है। डिफरेंट टाइप के कलर्स काऊ पाए जाते हैं, डिफरेंट टाइप्स के कलर के पाए जाते हैं काउस, है ना। आप अपना आस, आसपास देखोगे तो कोई आपकी काली दिखेगी, कोई आपकी वाइट दिख मतलब ब्लैक दिखेगी, कोई वाइट दिखेगी, है ना। तो बहुत तरह, बहुत सारे कलर होते हैं गाय के। काऊ का हिंदी क्या होता है, गाय, है ना। तो गा जो गाय है वो हमें क्या प्रोड्यूस, हमें क्या देती है, हमें मिल्क देती है। काऊ की मिल्क को पीने से हम क्या होते हैं, बिग हो जाते हैं, लंबे हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं, स्ट्रांग हो जाते हैं। आप दूध पीते हो ना, हाँ, तो जो दूध पीते हो किसका होता है, काऊ का। तो ये कौन सा एनिमल है, पेट एनिमल। कौन सा एनिमल है, पेट। तो पेट एनिमल का नाम बताओ, इस पेट एनिमल का, काऊ। वेरी गुड। और ये डिफरेंट कलर का होता है, इसके लेग्स कितने हैं, फोर। आईज कितनी है, टू, है ना। तो अब आते हैं नेक्स्ट, ये क्या है, डॉग, डी ओ जी डॉग। और डॉग का डी क्या है, डॉग स्टार्ट होता है डी से, और डॉग, डॉग मीन्स क्या होता है, कुत्ता, है ना। और ये देखो इसके कितने आईज हैं, टू।
और इसके लेग कितने हैं? One two three four, four legs हैं। और ये किस कलर का होता है? ब्राउन कलर का होता है, वाइट कलर का होता है, ब्लैक कलर का होता है, सैडेड कलर का होता है, बहुत सारे कलर का होता है ये डॉग, ठीक है। और डॉग जो है हमारे घर की गार्डिंग करता है, है ना, ये बहुत अच्छा गार्डन है। तो ये क्या है? ये कौन सा एनिमल है? पेट एनिमल। इसको हम घर में भी पाल सकते हैं, हाँ, और ये जंगल में भी रहता है, लेकिन हम इसको घर में पाल सकते हैं। कुछ जो डॉग होते हैं बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, हार्मफुल होते हैं, है ना। और कुछ डॉग जो है, जो पेट एनिमल, जो बहुत ही ज़्यादा स्वीट होते हैं। तो ये एनिमल्स हैं, क्या नाम है इसका? डॉग। और dog is a pet animal. Next is giraffe, है ना। जिराफ का फर्स्ट लेटर क्या है? जी। और जी फॉर जिराफ। और ये देखो इसका जो नेक है वो कितना टॉल है, है ना, बहुत ही ज़्यादा टॉल है। और इसके लेग कितने हैं काउंट करो, one two three four, one two three four, four legs हैं। और इसके देखो आईज एक साइड है और दूसरी साइड टू आईज हैं। और ये कितना बिग है, है ना। तो जो जिराफ है वो कैसा एनिमल है? ये भी वाइल्ड एनिमल है। और इसका कलर क्या होता है? इसका ब्राउन और वाइट होता है, शेडेड कलर होता है, ठीक है। तो ये शेडेड कलर का होता है जिराफ। और ये टॉलेस्ट एनिमल है। टॉलेस्ट एनिमल कौन सा होता है? जी फॉर जिराफ। ओके, तो इस तरह से देखो जितने भी एनिमल्स आप अभी तक जान पाए हो वो क्या है, उसके कितने लेग्स हैं? फोर, है ना। और कुछ क्या है, घर पे पाल सकते हैं यानी पेट एनिमल है, और कुछ वाइल्ड एनिमल है। अब नेक्स्ट आते हैं, ये देखो कौन आ गया, T for tiger, T for tiger, T for tiger. जो टाइगर है वो कैसा होता है? येलो एंड ब्लैक स्ट्रिप होता है। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? नेशनल एनिमल भी बोलते हैं। किसको? टाइगर को। ओके, और जो टाइगर का जो लेग है कितना है? One two three four. Tail कितनी है? वन। आईज कितने हैं? टू। और ये देखो कितने बड़े बड़े इसके टिथ है, है ना। तो ये टिथ है, तो ये बहुत उस टिथ से क्या करता है? जानवरों को फाड़ देता है और खा जाता है, ठीक है। तो टाइगर भी क्या होता है? बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनिमल है। और ये कैसा एनिमल है? वाइल्ड एनिमल है। तो अभी तक हमने लायन को जाना और टाइगर को और जिराफ को, ये क्या है? वाइल्ड एनिमल है। तो T for tiger.
Tiger is a national animal. Tiger is a national animal. Well done. Next is cheetah. ये क्या है? बहुत ही ज़्यादा रनर है। ये बहुत तेज दौड़ता है, बहुत तेज दौड़ता है। और ये तेज दौड़ता है कि किसी को भी हरा सकता है। ये तेज रनर, इसको फास्ट रनर कहते हैं, ठीक है। तो चीता भी देखो कैसा है, इसके इसके बॉडी में डॉट्स बने होते हैं, येलो और ब्लैक के डॉट होते हैं, येलो और ब्लैक के डॉट होते हैं। और चीता जो है किससे स्टार्ट होता है? सी फॉर चीता, है ना। और इसके भी लेग कितने हैं? One two three four. Tail कितनी है? वन। तो और आईज कितने हैं? वन टू, है ना। तो लेग कितने हुए? फोर। आईज कितनी हुई? टू। टेल कितना हुआ? वन। और this animal is also wild animal. ये क्या है? वाइल्ड एनिमल है, ओके। और इस एनिमल का नाम क्या है? चीता। नेक्स्ट है cat. Pussy cat, pussy cat, C for cat, C for cat. और जो कैट है वो किस कलर की होती है? ग्रे कलर की। और ये भी, इसमें भी स्ट्रिप बने होते हैं ब्लैक कलर के। और इसके भी लेग कितने होते हैं? फोर लेग होते हैं। Four leg, one tail, two eyes, one nose and two ears. तो ये क्या है? कैट है। और जो कैट है वो क्या करती है? वो सबका दूध चुरा के पी लेती है घर में। बहुत जो बिल्ली मौसी बड़ी सियानी है और ये चुरा चुरा के क्या करती है? घरों में दूध पी जाती है, है ना। तो कैट तो आपको, आप लोगों ने अपने घर पे बहुत देखा होगा। तो कैट तो बताओ कौन सा एनिमल है ये? Pet animal. Well done. और इसको आप अपने घर में भी देख सकते हो, है ना। तो ये बहुत फेमस एनिमल है, है ना, क्योंकि हम इसको डे टू डे लाइफ में देखते हैं। सी फॉर कैट। तो अब हमने क्या क्या पढ़ लिया? Cat, dog, tiger, lion, cheetah, giraffe, है ना। और ये सब जो एनिमल्स है, हमने वाइल्ड एनिमल भी पढ़ लिए और पेट एनिमल। अब बताओ पेट एनिमल का नाम बताओ कुछ। तो पेट एनिमल के नेम हो गए डॉग, कैट, है ना। तो ये जो है आप और काउ, इन सबको हम लोग घर में पाल सकते हैं, तो पेट एनिमल है। और जो लेफ्ट बचे वो क्या हो गए? वाइल्ड एनिमल। तो ये क्या है? पिग।
ये क्या है? काउ, ये हॉर्स, और ये क्या है? शिप, और ये है डक। तो same as it is photo बना हुआ है। तो इसको क्या करना है? Connect the mother animal to their babies, यानी कि ये मम्मी है और इसके बच्चे को क्या बोलते हैं? तो मम्मी होगी बड़ी होगी और जो बच्चा होगा वो क्या होगा? छोटा होगा। तो हमें बिग वाले फोटो को स्मॉल वाले फोटो से मैच करना है। देखो ये है और ये क्या है? पिगलेट है, और ये क्या है? हॉल है, और ये क्या है? लैम्ब है, और ये क्या है? डकलिंग है। तो इस तरह हमने मैच कर दिया। अब आते हैं नेक्स्ट। उसके बाद देखो ये क्या है? Draw the line, match each picture on the left and its shadow, shadow on the right. अब यहाँ पे देखो ये जो फोटो है और इसका जो शैडो है यानी छाया है इधर बना हुआ है। हमको शैडो से एनिमल्स के रियल पिक्चर को मैच करना है। तो कैसे करेंगे? ये क्या है? दिस, और ये क्या है? दिस, ये फॉक्स, फिर इसका शैडो देखो कौन सा है, ये है, और फिर ये क्या है? ये। तो हमने इसको मैच कर दिया है ना, लेफ्ट राइट वाले को लेफ्ट वाले से मैच कर दिया, यानी कि जैसा जिसका चित्र दिख रहा है शैडो उसको उससे मैच कर देना है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्या है? वंस अगेन देखो अब ये फिर से है, इसको मैच करना है। देखो शिप कहाँ है, तो ये मैच हो गया। उसके बाद चिकन कहाँ है, मैच कराओ, ये रहा। उसके बाद ये क्या है? गॉट, देखो गॉट कहाँ है, ये देखो ये ऐसे ऐसे बना हुआ है ना, इसके ऊपर भी बना हुआ है। अब देखो काऊ है तो काऊ में ऐसा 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 है, देखो तो शैडो में ये दिख रहा है। उसके बाद देखो माउस है तो माउस देखो ऐसा दिख रहा है और ये आगे इसके ऐसे बना हुआ है, तो ये यहाँ पे ऐसे बना हुआ है, देखो ये है, है ना। अब यहाँ पे देखो पिग है, तो पिग का कहाँ बना हुआ है, ऐसा देखो बाहर निकला हुआ है इसका टेल, तो ये यहाँ पे है। और नेक्स्ट क्या है आपका, ये हॉर्स है, देखो हॉर्स है ना, ये ऐसे लाइनिंग गई हुई है, तो हॉर्स कहाँ है, देखो यहाँ पे दिख रहा है, इसमें ऐसे ऐसे लाइनिंग गई हुई है, तो ये हो गया। अभी डक है तो ये इसको डक से ऐसे मैच कर दिए, तो इस तरह से हम इसको मैच कर दिए। तो ये सारा जो पिक्चर है उसके साइड से मैच हो गया। नेक्स्ट क्या है, farm animal matching the worksheet. Okay, draw the line in each form the animal name and on the left to the matching from the animal picture on the right. Okay, अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पी फॉर पिग। अब देखो पिग का पिक्चर कहाँ है, तो इसको मैच करना है इस तरह से। ये का क्या है, चिकन, तो चिकन किधर है, ये। अब यहाँ पे cow, C O W cow, cow कहाँ है, मैच कराओ, काउ ये रहा। नेक्स्ट शिप, शिप कहाँ है, ये है ना। और ये क्या है, डक, डक किधर है, डी यू सी के डक, ये रहा। अब ये हॉर्स कहाँ है? तो ये इस तरह से हम एनिमल्स को उसके नेम से मैच करेंगे। ओके, अब ये क्या है? देखो कोई एनिमल बॉडी को कट कर दिया गया है, मतलब एनिमल्स के बॉडी को हाफ हाफ पार्ट दिया गया हुआ है, आधा इधर है आधा इधर।
है है इसका।
तो फर्स्ट वाला क्या है? हॉर्स है। दूसरा वाला क्या है? चिकन है। और तीसरा वाला क्या है? पिग है। एंड नेक्स्ट इज काउ है। तो आपको क्या करना है कि आपको ये क्या है? हॉर्स है, और ये क्या है? चिकन है, और ये क्या है? पिग है, और ये क्या है? काउ है। तो इसका नेम दिया हुआ आपको, अब उसके पीछे का पार्ट जो है मैच करना है। तो पीछे का पार्ट क्या होगा? अब देखो हॉर्स का तो क्या होता है? टेल होता है लंबा सा। तो हॉर्स का देखो ये है, ये ऐसा दिख रहा है ना, तो ये इसका हाफ पार्ट हो जाएगा, है ना। और ये क्या है? ये देखो ये क्या है? चिकन का है आधा पार्ट। तो देखो चिकन कहाँ है, तो ये, तो इसको मैच करेंगे। उसके बाद क्या है, ये चिकन को यहाँ से मैच करेंगे, सॉरी ये रहा। और उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, अब ये क्या है? पिग। तो पिग का ऐसा होता है, पीछे का पार्ट मोटा सा होता है, तो हम इसको ऐसे मैच करेंगे। और नेक्स्ट क्या है, अब ये क्या है? काऊ। तो काऊ को मिल्क देती है और इसका पीछे का टेल जो है थोड़ा ऊपर से मोटा, नीचे से थोड़ा सा पतला होता है, तो ये काऊ हो गया। इस तरह से हम हाफ पार्ट को भी मैच कर देंगे, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट में, match the beginning sound. Okay, तो आपको पता है कि शिप का किससे स्पेलिंग स्टार्ट होता है? एस और एच। तो इसका पहला लेटर क्या हुआ? एस एच। तो देखो एस एच किधर लिखा हुआ है यहाँ पे, तो ये रहा एस एच। तो आप क्या करोगे, इसको ऐसे मैच कर दोगे। नेक्स्ट क्या है? काउ। तो काउ किससे स्टार्ट है? सी, सी फॉर काउ। तो यहाँ पे हम सी से मैच कर देंगे। P I G pig, pig का आपका कौन सा लेटर स्टार्ट है? पी। तो यहाँ पे हम पी से मैच करेंगे। ये क्या है? रोस्टर। रोस्टर का क्या है? आर। तो आर का क्या है? स्मॉल आर। तो हम इसको इससे मैच कर देंगे। लैम्ब, जो लैम्ब है वो किससे स्टार्ट है? एल से। तो जो एल है स्मॉल एल है, है ना। देखो कहाँ एल लिखा हुआ है, तो ये रहा। तो इसका हम एनिमल को पहले बोलेंगे, पिक्चर देखेंगे, बोलेंगे तो, और उसकी स्पेलिंग यहाँ पे लिखी हुई है, तो बस इसका जो फर्स्ट लेटर है उसी को हमको यहाँ से मैच कर देना है। नेक्स्ट है अब ये क्या है? फिलिंग द ब्लैंक्स है, यहाँ पे स्पेलिंग दी हुई है और इसको भरना है। तो देखो सी ओ डब्ल्यू काउ, तो इसमें मिसिंग क्या हुआ? ओ। नेक्स्ट इसको थोड़ा सा पतला कर ले, बहुत ज़्यादा मोटा हो गया है पेंसिल हमारा। अब इसको हम शार्प कर ले। ये क्या है? पिग। तो पिग की स्पेलिंग क्या होती है? पी आई जी। तो इसमें मिसिंग क्या है? आई। नेक्स्ट क्या है? चिकन। तो C H E C K E N, chicken, C H I. तो यहाँ पे, यहाँ पे हो गया हमारा chicken. And next is C O G O A T. यहाँ पे स्पेलिंग हम लिख देते हैं जी ओ ए टी, गॉट। तो यहाँ पे ओ और ए फिलिंग द ब्लैंक्स होगा। यहाँ पे क्या होगा? एच ओ आर एस ई, तो एच ओ आर एस ई। फिर क्या है? Duck, D U C K, duck, D U C K, duck. Ship, S H double E P, ship, तो एस एच फिर डबल ई, यानी दो बार ई को लिखना है तो डबल ई है ना। Rooster, R R double O S T E R, R double O S T E R. ये हमने मिसिंग स्पेलिंग को फिल कर दिया। ओके, अब नेक्स्ट आते हैं, look at the picture of the animals and write their first letter. Okay, do you know? हाँ, this picture is, this picture is C A T, cat. Cat first letter is C. And this is tiger, T I G E R, tiger. The first letter is T for tiger, C for cat. Okay, finish. Next, okay, complete. तो अब हमारा क्या होगा, आज हमने एनिमल चैप्टर को पढ़ लिया। दो तरह के एनिमल होते हैं, कौन-कौन से होते हैं? Pet animal and wild animal. Wild animal जो हमको दिखते नहीं, जो जंगल में रहते हैं, और जो पेट एनिमल होते हैं जो हमें दिखते हैं, जिसको हम घर में रखते हैं, वो पेट एनिमल है। ठीक है, तो पेट एनिमल क्या क्या है? डॉग है, कैट है, काउ है और गॉट है। ये सब क्या है? पेट एनिमल है। वाइल्ड एनिमल जो कि कहाँ रहते हैं? फॉरेस्ट में रहते हैं। तो जैसे कि लॉयन है, टाइगर है, जिराफ है, एलिफेंट है। ओके, तो ये सब क्या है?
वाइल्ड एनिमल है। तो आप लोग को समझ में आ गया एनिमल्स और उनके नेम। आप लोग प्रैक्टिस करोगे तो आपको एनिमल्स नेम सारे याद लर्न हो जाएंगे। आई होप सबको लर्न भी हो गया होगा। ओके, तो अब आपको क्या करना आपको पता ही है, Dikshansh EduTech को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को फुल वॉच करना है और चैनल को लाइक बटन प्रेस करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye children, have a nice day, take care.